कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे, आपका स्वास्थ्य अच्छा होगा और worksheet से पढ़ाई को आप एंजॉय कर रहे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की worksheet. और आज की worksheet है कक्षा नौ के सामाजिक विज्ञान की worksheet नंबर सिक्स। तो चलिए देखते हैं आज की worksheet में। आज की worksheet की शुरुआत हमारी इतिहास से हो रही है और इतिहास की समझ भाग एक आज हम पढ़ने वाले हैं। तो देखते हैं कि इसमें हमें क्या जानना है। इतिहास मानवता के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है। मतलब कि हम अपने अतीत से यह सीखते हैं कि हमारा अतीत कैसा था, हमारे पूर्वज कैसे थे, क्या रहन सहन था, किस तरह की परंपराएं थी, किस तरह की संस्कृति थी। तो यह मानवता के लिए, ह्यूमैनिटी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। इतिहास मात्र यह जानने के लिए नहीं है कि इस दुनिया में अतीत में क्या हुआ था, बल्कि यह हमारे वर्तमान में जीने और बेहतर भविष्य का निर्माण करने में सहायक है। बच्चों, आपने अगर आठवीं कक्षा में आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ा होगा तो उसमें देखा होगा कि भारतीय व्यक्ति के संस्कृति और रहन सहन को समझने के लिए अंग्रेजों ने इसके इतिहास का अध्ययन किया और उस इतिहास के अध्ययन करने के बाद यहाँ के रूढ़ियों और परंपराओं को उलटफेर करना बंद कर दिया अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई के बाद, तभी वो आगे सौ साल फिर टिक सके। तो उसी तरह से हमारे वर्तमान में जीने और बेहतर भविष्य का निर्माण करने के लिए हमारी ऐतिहासिक बातों और अतीत की बातों की जानकारी होनी बहुत आवश्यक है। इतिहास में अब तक घटित घटनाओं या उनसे संबंध रखने वाली घटनाओं का काल क्रमानुसार घटित होने के समय के क्रम का वर्णन होता है। मतलब कि इतिहास में जो घटनाएं घटती हैं तो उनका क्रम क्या हुआ और उनका काल क्रमानुसार मतलब समय के अनुसार सटीक वर्णन होता है। इससे हमें बहुत सारे बातों का पता चलता है। दूसरे शब्दों में मानव की विशिष्ट घटनाओं का नाम ही इतिहास है। मतलब कि मानव के जीवन में और मानव के अतीत में कौन-कौन सी विशिष्ट घटनाएं घटी, उसका सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक क्या परिणाम हुआ, इन सब का अध्ययन ही इतिहास है। इन घटनाओं और ऐतिहासिक तथ्यों को साक्ष्यों के आधार पर प्रमाणित किया जाता है। मतलब कि इन घटनाओं को और ऐतिहासिक तथ्य जो हैं, जैसे कि जो हिस्टोरिकल फैक्ट होते हैं, कब कौन राजा बना, उसका पुत्र कौन हुआ, उसका पुत्र कौन हुआ, इसको साक्ष्य के आधार पर प्रमाणित किया जाता है। और विश्व इतिहास पिछले लगभग तीन हजार वर्षों के दौरान प्रमुख सभ्यताओं का अध्ययन है। मतलब विश्व का जो इतिहास है अभी से लेकर के तीन हजार वर्ष पहले तक कौन कौन सी सभ्यताएं आई, कौन कौन सा सिविलाइजेशन आया, कौन कौन से राजा आए, कौन से वंश आए, उनकी वंशावली क्या रही, इसी का प्रमुख अध्ययन होता है। अब लिखित प्रमाणों के मिलने से पूर्व, लिखित प्रमाण कब से मिले हैं? तो आप देख लीजिए तो सैंधव सभ्यता से लिखित प्रमाण मिलने शुरू हो गए, लेकिन उसको पढ़ा नहीं गया है। तो वैदिक सभ्यता में कुछ पढ़ा गया और उत्तर वैदिक काल में भी कुछ पढ़ा गया। तो ये सब चीज़ें जब लिखित प्रमाण मिलने, तो लिखित प्रमाण जब मिले उससे पहले का इतिहास प्रागैतिहासिक काल माना जाता है। मतलब कि मान लीजिए कि अगर आपको पाँच सौ ईसा पूर्व तक का या छः सौ ईसा पूर्व तक की बातें लिखी हुई मिलती हैं, तो उससे पहले की जो बातें हैं ये प्रागैतिहासिक काल कहलाती हैं और इधर के युग को ऐतिहासिक काल कहते हैं। मतलब जब से लिखी हुई वस्तुएं मिली तब से इधर को ऐतिहासिक काल, और जब से ये, और उससे पहले के समय को प्राक ऐतिहासिक काल मतलब प्रागैतिहासिक काल कहते हैं, जिसमें मानव सभ्यता को चार भागों में बांटा गया। मतलब कि जो अलिखित इतिहास है उसके पीछे जो मानव सभ्यताएं आई तो उसको चार भागों में बांटा गया। पहला भाग था आदिम पाषाण, मतलब पहला भाग हो गया आदिम पाषाण, और पाषाण काल मतलब कि वैसा पाषाण मतलब पत्थर और आदिम मतलब सबसे शुरू का। और उसके बाद हुआ पूर्व पाषाण काल, तो सेकंड भाग हो गया पूर्व पाषाण काल। उसके बाद हुआ उत्तर पाषाण काल, मतलब पाषाण काल के बाद का काल। और उसके बाद हुआ धातु का काल, धातु का काल मतलब जब से इंसानों ने धातुओं का उपयोग करना शुरू किया तब का काल। और उसके बाद तो लिखित इतिहास है ही, तो यह ऐतिहासिक काल में आ जाता है। मतलब कि इतिहास लिखने से पहले चार काल हुए, आदिम पाषाण काल, पूर्व पाषाण काल, उत्तर पाषाण काल और धातु काल। और उसके बाद से इधर फिर शुरू हो जाता है आपको वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल, इस तरह से ऐतिहासिक घटनाएं चलती रहती हैं। तो प्रागैतिहासिक काल को समझने और जानने के मुख्य स्रोत खुदाई में मिले उस समय के पत्थरों के औजार और हथियार, जीवाश्म, मिट्टी के बर्तन, गुफा चित्रों, आवासों के अवशेष, यहाँ तक कि वहाँ मिले कूड़े से भी उस काल को जानने में मदद मिलती है। तो हम लोग प्रागैतिहासिक काल के इतिहास को किस चीज़ से समझें? लिखित तो कोई साक्ष्य था नहीं, तो खुदाई में जो बर्तन मिले उससे समझे, जो पत्थर मिले उससे समझे, जो हथियार मिले, औजार मिले, जीवाश्म मिले, जीवों के जो अंश मिले और मिट्टी के बर्तन, गुफा चित्र मिले, तो इन सबसे हम लोगों ने समझा। यहाँ तक कि वहाँ कुछ कूड़ा मिला, उस कूड़ों से भी हम लोगों ने पता लगाया कि आखिर ये लोग रहते क्या थे और अपने घर में किस किस चीज़ का प्रयोग करते थे। अब है कि चित्रों में यहाँ दिखाया गया गुफा चित्र, कब्र में मृतक के साथ बकरी दफन, मृदभांड और चांदी के सिक्के, भोजपत्र पर पांडुलिपि। यहाँ देखिए भोजपत्र पर पांडुलिपि, पांडुलिपि हस्तलिखित पुस्तक को पांडुलिपि कहा जाता है। तो यह भोजपत्र एक प्रकार का पेपर होता था, छाल होता था वृक्ष का, उसको भोजपत्र बोलते थे। तो उस पर पांडुलिपि, इतिहास को जानने के मुख्य स्रोत पुरातात्विक प्रमाणों। पुरातात्विक प्रमाणों का मतलब होता है खुदाई में मिले साक्ष्य, दुर्ग, किले, भवन, सिक्के, मुहरें, भोजपत्र, ताड़पत्रों, तामपत्रों पर पांडुलिपियां, शिलालेख, प्राचीन ग्रंथ और साहित्य तथा व्यापारियों और यात्रियों के वृत्तांत आदि हैं। मतलब कि व्यापारी लोग घूमने गए तो उन लोगों ने कुछ वर्णन किया तो उससे पता चला कि जिस क्षेत्र में घूमने गए थे वहाँ का रहन सहन कैसा था। कुछ यात्री आए जैसे ह्वेनसांग आया, इत्सिंग आया, तो फाहियान आया, तो इन लोगों ने अपना यात्रा वृत्तांत लिखा। मेगास्थनीज आया, उन लोगों ने लिखा, तो उससे भी पता चला कि जिस क्षेत्र में ये घूमने गए वहाँ के लोगों का रहन सहन क्या था। तो ये सारे कुछ स्रोत हैं जिससे कि हमें इतिहास की जानकारी मिलती है। प्यारे बच्चों, आपके अपने परिवार के मूल निवास स्थान, कार्यों, खान पान, रहने के तरीकों में हुए बदलाव को जानने और समझने के लिए इन सभी का इतिहास जाकर देखो और सचमुच बहुत रोचक यात्रा होगी। हमारे आज को समझने में इतिहास यात्रा बहुत सहायक होगी। मतलब कि हमारे पूर्वज भी कहाँ से आए, कैसे आए, इसको भी हमें समझना चाहिए। तो ये थी इतिहास की जानकारी आज के worksheet में, और इससे संबंधित कुछ प्रश्न हैं जैसे कि इतिहास का क्या महत्व है, लिखित प्रमाणों से पूर्व के काल का इतिहास किन भागों में बांटा गया है, आप किसी परिवार के खाने पीने की आदतों का पता उस घर के कचरे से किस प्रकार लगा सकते हैं, और अपने परिवार के इतिहास को लिखने का प्रयास करें, पूर्वजों के नाम, पूर्व निवास स्थान, स्थान छोड़ने के कारण लिखते हुए एक चार्ट दर्शाएं। तो चलिए बच्चों, ये थी हमारी आज की worksheet और इसके आप प्रश्न उत्तर करते हैं। प्रश्न एक, इतिहास का क्या महत्व है? तो इसका उत्तर है, इतिहास हमारे लिए एक महत्वपूर्ण विषय है। यह हमारे वर्तमान में जीने और बेहतर भविष्य का निर्माण करने में सहायक है। उसके बाद प्रश्न दो है कि लिखित प्रमाणों से पूर्व के काल का इतिहास किन भागों में बांटा गया है? तो इसका उत्तर है, लिखित प्रमाणों से पूर्व के काल का इतिहास चार भागों में बांटा गया है: आदिम पाषाण काल, पूर्व पाषाण काल, उत्तर पाषाण काल और धातु काल। उसके बाद प्रश्न तीन है कि आप किसी परिवार के खाने पीने की आदतों का पता उस घर के कचरे से किस प्रकार लगा सकते हैं? तो इसका उत्तर है, किसी भी परिवार के घर के कचरे में वैसी वस्तुएं होती हैं जो वह खाने के इस्तेमाल में लाते हैं, अतः कचरा देखने से यह पता चल जाता है कि घर का परिवार क्या-क्या खाता है। उसके बाद है प्रश्न चार, अपने परिवार के इतिहास को लिखने का प्रयास करें, पूर्वजों के नाम, पूर्व निवास स्थान, स्थान छोड़ने का कारण लिखते हुए एक चार्ट पर दर्शाएं। तो बच्चों, ये आप अपना उत्तर स्वयं करेंगे क्योंकि इसकी जानकारी आपको अपने घर के बुजुर्ग सदस्यों से मिलेगी, तो आप उन सदस्यों से जानकारी लेकर इस बात को यहाँ मेंशन करेंगे। तो इसी के साथ आपकी ये worksheet कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.